जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? होप करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे, सेफ होंगे व सुरक्षित होंगे। जैसा कि आप सभी ने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम सभी business model of IPL के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर किस प्रकार से जो IPL की टीम्स हैं ये कैसे पैसा कमाती हैं, किस प्रकार से प्लेयर्स के बीच में पैसा डिस्ट्रीब्यूशन होता है, कैसे जो मात्र सिंपल सी बात समझिए कि अगर एक IPL team IPL match final जीत जाती है तो उसको विनिंग प्राइस जो है 20 करोड़ रुपए मिलते हैं। 20 करोड़ रुपए एक आम आदमी के लिए बहुत रकम होती होगी, लेकिन इन IPL टीम्स के लिए जिस सिंपल सी बात ये बहुत ही छोटी रकम है। इन IPL टीम्स के लिए ये बहुत ही छोटी रकम है, क्योंकि एक IPL team का एवरेज मान के चलिए 200 से लेकर 250 करोड़ रुपए तक का खर्च हो जाता है टीम को मैनेज करने के लिए, टीम को खरीदने के लिए और टीम को टोटल मैन, टोटली मैनेज करने के लिए लगभग दो ढाई सौ करोड़ रुपए खर्च हो जाता है। तो इतना रुपया खर्च करके कोई 20 करोड़ के लिए आखिर IPL क्यों खेलेगा, या फिर कोई भी ऑनर जो, अ, सिर्फ 20 करोड़ रुपए के लिए इतना पैसा क्यों वेस्ट करेगा। वहीं दूसरी बात, क्या आपके पास भी अगर टीम खरीदने का पैसा हो जाए तो आप भी टीम खरीद सकते हैं? आखिर इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि कौन टीम खरीद सकता है? उसके बाद में ये IPL टीम्स पैसे कैसे कैसे कमाती हैं, ये चीज़ें, और IPL का इतिहास क्या रहा है, ये चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या है पूरा IPL का business model. तो शुरुआत करते हैं IPL के इतिहास से। IPL शुरू में सबसे पहले आईसीएल की शुरुआत हुई थी। जी हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं, स्टार्टिंग में आईसीएल की शुरुआत हुई थी जिसे जी इंटरटेनमेंट ने शुरू किया था। आईसीएल का business Model बिल्कुल सेम IPL के जैसा ही था। आईसीएल मतलब इंडियन क्रिकेट लीग की स्थापना शुरू में हुई थी, लेकिन धीरे-धीरे चल के क्या हुआ कि चूंकि ये बीसीसीआई का एक अल्टरनेटिव बनता जा रहा था, अल्टरनेटिव से मेरा तात्पर्य बीसीसीआई को, अ, जी इंटरटेनमेंट से कंपटीट करना पड़ता इन फ्यूचर, जब बी-, ए, जी इंटरटेनमेंट सक्सेस हो जाता क्रिकेट के फील्ड में। कारण इसका क्या है? कारण सिर्फ एक है कि जी इंटरटेनमेंट अगर अपना एक क्रिकेट क्लब बना ले जाता, जो आज बीसीसीआई है, बीसीसीआई कोई गवर्नमेंट एजेंसी नहीं है, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ये कोई सरकारी संस्था नहीं है, ये भी एक प्राइवेट कंपनी ही है जो कि एक private entity as a work करती है। अब चूंकि इंटरनेशनल क्रिकेट जो, अ, आईसीसी है वो बीसीसीआई को रिकॉग्नाइज करता है as a representative of India, मतलब इंडिया का रिप्रेजेंटेटिव हेड मानता है क्रिकेट का, इसलिए ये गवर्नमेंट से कई कंट्रोवर्सीज हुई हैं, लेकिन ये गवर्नमेंट नहीं है, गवर्नमेंट बॉडी नहीं, प्राइवेट है।
तो जाहिर सी बात है इन दोनों के बीच में कंपटीशन होना अनिवार्य था, या हो, जाहिर सी बात है कोई दिक्कत वहाँ पे नहीं, कंपटीशन हो सकता था। अब जब आईसीएल यानी कि इंडियन क्रिकेट लीग की स्थापना जी एंटरटेनमेंट ने किया था, तो बीसीसीआई इस बात को कैसे मंजूर कर लेता कि उसी के कंपटीशन में एक और कंपनी उभर के आ रही है। इसीलिए जो प्लेयर आईसीएल में खेल रहे थे उन पर बीसीसीआई बैन लगाता जा रहा था, जिसके कारण धीरे-धीरे आईसीएल में प्लेयर्स ने खेलना बंद किया और 2009 में आईसीएल का लास्ट मैच खेला गया। उसके बाद आईसीएल की स्थापना, आईसीएल खत्म हो गया। वहीं धीरे-धीरे इसी business Model पर बीसीसीआई ने IPL नामक business Model की नींव रखी, यानी कि IPL की नींव रखी और पूरा सिस्टम वही, टीमें खरीदना, टीमें बनाना, टीमें बेचना, स्पॉन्सरशिप करना, सारी चीज़ें वहाँ पे वैसे ही थी। तो इस प्रकार IPL का उद-, उद्भव हुआ या जन्म आप कह सकते हैं हुआ। अब हम बात करते हैं कि IPL में टीमें कौन खरीद सकता है और कैसे खरीदी जाती हैं। IPL में टीमें सिर्फ दो प्रकार से खरीदी जा सकती हैं। एक पहला, आप किसी IPL team के ऑनर से, मालिक से जाके सीधा उसके शेयर परचेज कर सकते हैं, या कोई IPL team का जो मालिक है वो अपनी टीम अगर बेचना चाहे तो आप उनसे डायरेक्ट सी कंपनी जो है IPL की टीम परचेज कर सकते हैं। पहला तरीका ये हुआ जिस प्रकार के आज के समय में आज के समय में चल रहा है। दूसरा तरीका कि जब बीसीसीआई नई टीम लॉन्च करेगी उसी समय आप टीम परचेज कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके पास पैसा आया, आपने बीसीसीआई से कहा मैं टीम परचेज करना चाहता हूं, तुरंत बीसीसीआई ने टीम बना दिया आपके लिए। ऐसा नहीं होता है। बीसीसीआई अपनी नई टीम लॉन्च करेगी तब आप टीम परचेज कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, टीम परचेज करने के लिए जो क्राइटेरिया है, आप किसी फर्म के यानी कि किसी कंपनी के मालिक होने चाहिए और उस कंपनी का जो वैल्यूएशन हो, वैल्यूएशन से मेरा तात्पर्य है अगर वो कंपनी बेची जाए तो उसकी जो, अ, टोटल कॉस्ट आए जि-, जितने में वो बिक सके वो 3000 करोड़ रुपए से कम नहीं होनी चाहिए। वही जाके आईटीटी खरीद सकता है। आईटीटी क्या होता है? Invitation to tender. ITT, ITT मतलब इनविटेशन टू टेंडर। ये बीसीसीआई लॉन्च करती है कि हम अपना आईटीटी लॉन्च कर रहे हैं किसी टीम के लिए। हाल ही में लखनऊ और अहमदाबाद नामक दो टीमें बनी हैं, इसके लिए जो आईटीटी अनाउंस होती है तो आईटीटी की जो कॉस्ट होती है 10 लाख रुपए प्लस जीएसटी होती है। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जब आप आईटीटी परचेज करेंगे तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा कि आपको बिडिंग प्रोसेस में बैठने का चांस मिलेगा। आईटीटी कौन खरीद सकता है? जिसकी कंपनी की फर्म की वैल्यू 3000 करोड़ रुपए से ऊपर हो, वो आईटीटी परचेज कर सकता है। और उसके बाद में भी ये फिक्स नहीं है कि आपको जो बिडिंग प्रोसेस यानी कि जो बोली लगाई जाती है टीम्स की, वो जो है आप बैठने को वहाँ पाएंगे। फिर इसके बाद में शॉर्ट लिस्टेड किए जाते हैं टीम, जो बिडिंग वाले हैं उनको शॉर्ट लिस्ट करके बिडिंग का प्रोसेस स्टार्ट किया जाता है।
वहाँ पे भी एक बात यह है कि अब ऐसा नहीं कि आप लोग सब आपस में साथ गांठ करके जाएं कि हम जो है इतने लोग टीम खरीदने जा रहे हैं, इतने से ऊपर रुपए लगाएंगे ही नहीं किसी टीम के, ऐसा भी नहीं होगा। वहाँ पर मिनिमम क्राइटेरिया रखी जाती है जो कि लगभग सत्रह से सत्रह से अट्ठारह करोड़ रुपए जो है रखी जाती है एक टीम की। सत्रह से अट्ठारह करोड़ रुपए वहाँ पर सत्रह सौ से अट्ठारह सौ करोड़ रुपए रखी जाती है। यह आमतौर पर इतने के बीच में होती है कि इससे आपको बोली स्टार्ट करना है। क्लियर है ना? तो वहां से बोली स्टार्ट की जाती है। अब तब जाके एक टीम जो है कोई परचेज कर पाता है। अब इतना रुपया जो खर्च करेगा, टीम परचेज करने के बाद क्या होता है, प्लेयर्स परचेज करने होते हैं। प्लेयर्स परचेज करने के लिए क्या होता है, ऐसा नहीं है कि जो मन में आए, जैसे मैं किसी प्रकार से मैच खेलता हूं, मैं अपने आप को रजिस्टर कर दूं, अ, मैच में कि हम, मुझे आप खरीद लीजिए IPL में। तीन प्रकार के प्लेयर होते हैं, पहला कैप्ड प्लेयर, दूसरा अनकैप्ड प्लेयर और तीसरा फॉरेन प्लेयर। कैप्ड प्लेयर वो प्लेयर होते हैं जिसने एक मैच एटलीस्ट खेला होता है इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव बनकर, मतलब इंडिया टीम से एक मैच खेला होता है। अनकैप्ड जिसने नहीं खेला होता है। फॉरेन प्लेयर जो विदेशों में होते हैं, इंटरनेशनल प्लेयर उन्हें बोला जाता है, वो प्लेयर होते हैं। तीन प्रकार के जनरली प्लेयर होते हैं जो अपने आप को IPL में बिकने के लिए रजिस्टर करते हैं, फिर आप उनमें से प्लेयर चुनते हैं। अब ऐसा भी यहाँ पर हो जाता है अधिकतर केस में कि ऐसा भी, अ, हो जाता है कि आप जो है जितने फेमस प्लेयर हैं उन्हीं को परचेज कर ले जाएं, जितने प्लेयर हैं सबने सबको आपने अपनी टीम में परचेज कर लिया। ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि क्या होता है कि आप मिनिमम जो है 18 प्लेयर और मैक्सिमम 25 प्लेयर परचेज कर सकते हैं, जिनमें से आप मैक्सिमम 8 प्लेयर इंटरनेशनल के परचेज करेंगे। अन्यथा की स्थिति में क्या होगा कि जितने भी लोग हैं सब इंटरनेशनल प्लेयर परचेज कर लेंगे, जिससे जो इंडिया के प्लेयर्स हैं वो खाली रह जाएंगे। क्योंकि IPL मतलब IndianPremireLeague, जो कि इंडिया के लोगों को पैसे कमाने का एक जरिया। अगर आप फॉरेन प्लेयर खरीद लेते हैं तो सारा पैसा फॉरेन वालों, फॉरेन वाले पा जाएंगे, इंटरनेशनल वाले पा जाएंगे। इसलिए मैक्सिमम 8 प्लेयर आप फॉरेन के खरीद सकते हैं। मिनिमम 18 प्लेयर आपको खरीदने होंगे और मैक्सिमम 25 प्लेयर आप खरीद सकते हैं और 8 प्लेयर मैक्सिमम आप फॉरेन के खरीदेंगे, यानी कि इंटरनेशनल के मैक्सिमम 8 प्लेयर आप खरीद सकते हैं। क्लियर है ना? और अब चूंकि ऐसा ये जो जितने भी प्लेयर अपने आप को रजिस्टर करते हैं IPL में बिकने के लिए, वो अपना एक क्राइटेरिया सेट करते हैं कि मिनिमम इतने से आप इतने से कम मुझे नहीं खरीदा जाएगा। मतलब अगर आप उससे कम बोली लगाएंगे तो वो प्लेयर आप में नहीं आएंगे, मतलब वो कहेंगे मुझे IPL खेलना ही नहीं है। जैसे सिंपल सी बात, अगर महेंद्र सिंह धोनी ने IPL में बिकने के लिए मिनिमम क्राइटेरिया 1 करोड़ रुपए सेट कर रखा है, तो उससे कम अगर कोई उन्हें देगा तो वो नहीं आएंगे। भले ही वो IPL ना खेलें, लेकिन उससे कम अगर उन्हें कोई देगा तो वो IPL में नहीं पार्टिसिपेट करेंगे, नहीं खेलेंगे। ये होता है, अ, पूरा टीम का सिलेक्शन क्राइटेरिया, मतलब किस प्रकार से टीमें बनती हैं, टीमें कैसे परचेज की जाती हैं, प्लेयर कैसे परचेज किए जाते हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने समझा होगा।
अब बात करते हैं फाइनल टीम परचेज करने के बाद, प्लेयर परचेज करने के बाद इतना पैसा खर्च हो जाता है, उसके बाद सिर्फ 20 करोड़ रुपए विनिंग प्राइस सिर्फ 20 करोड़ रुपए है। तो आखिर सिर्फ इतना नॉमिनल विनिंग प्राइस से ये टीमें अपने पैसे कैसे अपने पैसा जनरेट करती हैं? ये 20 करोड़ रुपए जो है ये सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है, मतलब शुरुआत मात्र है। असली खेल इनके पीछे पीछे चल रहा होता है। सबसे पहला जो ये लोग पैसा कमाते हैं, ब्रॉडकास्टिंग राइट से पैसा कमाते हैं। ब्रॉडकास्टिंग राइट मतलब जो चैनल IPL को दिखाता है उन चैनल्स को ब्रॉडकास्टिंग राइट मिली होती है कि आप जो है इत, इतने दिन तक IPL जो है दिखा सकते हैं, वही पर्टिकुलर चैनल IPL दिखाएंगे, बाकी कोई IPL नहीं दिखाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, 2008 से लेकर 2017 तक जो IPL दिखाने का अधिकार था, राइट था, वो सोनी के पास था और सोनी ने इसके लिए बाय एट हंड्रेड, एट थाउजेंड टू हंड्रेड करोड़ रुपए दिया था। कितना? 8200, यानी कि 8200 करोड़ रुपए दिए थे। अब ये जो पैसा होता है, मतलब ब्रॉडकास्टिंग राइट से जो पैसा आता है, ये 50% पैसा बीसीसीआई के पास जाता है, 50% पैसा इंटरनेशनल क्रिकेट जो, जो टीम होती है पर्टिकुलर उसके पास चला जाता है। उसके बाद का जो राइट है वो मिला था 2018 से लेकर 2022 तक का जो राइट है वो स्टार इंडिया को दिया गया था। 2018 से लेकर 2022 तक का जो राइट है स्टार इंडिया के पास था। इसने 16,347 करोड़ रुपए में जो है इसको परचेज किया था ब्रॉडकास्टिंग राइट को। सेकंड जो पैसा कमाने का साधन इन लोगों का होता है वो होता है टाइटल। टाइटल मतलब जैसे नाम के आगे आप लोगों ने देखा होगा IPL नाम के आगे DLF I T IPL, Pepsi IPL, Vivo IPL और अब टाटा IPL। DLF IPL जो था वो 3 साल के लिए, यानी कि 2008 से लेकर 2012 तक के लिए डीएलएफ IPL ने ये अपना टाइटल के लिए जो है 200 करोड़ रुपए दिया था। ये जो पैसा है ये 60% बीसीसीआई रखती है, 40% जो है ये पैसा, अ, टीम्स के पास जाता है। उसके बाद में क्या है कि 2012 से लेकर 2015 तक पेप्सी IPL था, जिसके लिए पेप्सी ने 320 करोड़ रुपए दिए थे। 2015 से लेकर 2018 तक वीवो IPL था, जिसके लिए वीवो ने 2199 करोड़ रुपए यानी कि 2200 करोड़ रुपए लगभग वीवो ने पे किए थे। और उसके बाद में रिसेंटली टाटा IPL है, जिसने 330 करोड़ रुपए पर ईयर के हिसाब से जो है टाटा IPL ने अपना टाइटल, टाइटल परचेज किया है। ये पैसा 60% बीसीसीआई रखता है और बीस परसेंट, सॉरी, चालीस परसेंट पैसा ये टीम्स रखती हैं। क्लियर है ना? टाइटल, स्पॉन्सरशिप और टाइटल, दो पैसा ये आ गया। और तीसरा पैसा टिकट जनरेशन, मतलब हर एक टीम जो है सात, कम से कम सात जो है IPL है, सात मैच हर एक क्रिकेट टीम के, अ, होम स्टेट में खेला जाता है, जिससे जो टिकट का पैसा है वो 80% पैसा टीमें रखती हैं, 20% पैसा जो है वो क्रिकेट एसोसिएशन को दे दिया जाता है, यानी कि जो स्टेडियम मैनेज करने वाले होते हैं, स्टेडियम के एसोसिएशन वाले जो होते हैं उनको दे दिया जाता है।
और इन सभी फाइनल पैसा, जो पूरा पैसा एक टीम कमाती है, उसका 20% फाइनल बीसीसीआई को देना होता है, 80% पैसा वो टीम पर्टिकुलर खुद रख सकती है। अब ये तो सिर्फ इतना मैंने बताया ना, इतना पैसा कमाती हैं, उसके बाद भी बहुत सारे पैसे कमाती हैं। जैसे आप सभी समझिए कि एक प्लेयर की जो टी शर्ट वगैरह होती हैं, टी शर्ट वगैरह पे छः आ, आ, वो प्रमोशन होते हैं, दो यहाँ पे बाजू पे, दो इधर, दो इधर, दो पीछे, छः प्रमोशन टोटल। एक कैप अगर, अगर लगा लें तो कैप पर भी प्रमोशन, उनका बैट प्रमोशन का आता है, इससे भी पैसा जनरेट होता है। ये जो टीम ऑनर होते हैं ये अलग-अलग प्रमोशन प्लेयर्स से करवा लेते हैं, जिसके थ्रू भी वो पैसा पा जाते हैं। ये, ये सारे जी पैसे कमाने के तरीके हैं। उसके बाद में मर्चेंडाइज से पैसा आता है। मर्चेंडाइज मतलब जो वीवो IPL, मतलब ये IPL वगैरह का टी शर्ट, जो ये ब्रेसलेट और घड़ी वगैरह, जो ये सब सारी चीज़ें आती हैं ना, इनसे जो पैसा आता है ये टीम्स और बीसीसीआई दोनों के पास जाता है। इन सारी चीज़ों से पैसा कमाने के बावजूद जो IPL होता है वो विनिंग टीम 20 करोड़ रुपए, रनर अप मतलब विनिंग के टीम के साथ जो साथ में हारी होती है 13 करोड़ यानी कि 12.5 करोड़, और दो अन्य रनर अप जिनसे ये निकल, निकल के फाइनल में पहुंची है टीम, उनको एक को 7 करोड़, एक को 6.5 करोड़ रुपए मिलता है। ये भी इनका एक पैसा कमाने का जरिया ये भी एक हुआ। ये पूरा पैसा IPL टीम्स के पास जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, जो ये विनिंग वाला पैसा है इसमें 50% जो पैसा है वो IPL team के मालिक के पास, 50% पैसा जो है वो IPL team के जो है जितने भी प्लेयर्स हैं उनके बीच में अमोंगली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। वो पैसा के बावजूद, मतलब जो जिस पैसे पर उन लोगों प्लेयर को खरीदा गया है उसके बावजूद ये विनिंग वाला जो पैसा है अलग से उनको दिया जाता है, जिससे उनको एक मोटिवेशन मिलता है जीतने के लिए। अब आप बात करेंगे कि सर यहाँ पर जो सारा पैसा है वो प्रमोशन, ब्रांड, टाइटल वगैरह वगैरह इन सारी चीज़ों से आया, तो आखिर कोई टीम IPL जीतना क्यों चाहेगी? वो मैच फिक्सिंग कर ले। तो मैच फिक्सिंग के कुछ केसेस आए हैं पीछे से, जिनसे, अ, IPL जो है, अ, एक प्रकार से, बाकी बहुत ज़्यादा अभी तक तो बहुत ज़्यादा केस नहीं, कुछ केस हुए हैं जिनसे IPL पर उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। सिंपल सी बात, ये एक ब्रांड वैल्यू बन जाती है। जैसे जो टीम जीतती है उनको एक्स्ट्रा मैचेस खेलने को मिल जाते हैं। जैसे आप समझ रहे हैं कि जो फाइनल्स में पहुंचती हैं, सेमीफाइनल्स में पहुंचती हैं, उनको कुछ मैच एक्स्ट्रा खेलने को मिलते हैं, जिससे उनके और ज़्यादा प्रमोशन आते हैं। उतना प्रमोशन टाइम के लिए उनका पैसा बढ़ जाता है IPL team वालों का। और जब विनिंग टीम है तो उनकी ब्रांड वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, जिसके कारण उनके प्लेयर्स पर लोग पैसा ज़्यादा लगाते हैं, उनके प्लेयर्स महंगे बिकते हैं और उनकी ब्रांड वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, जिससे उनको एडवर्टाइजमेंट का जो पैसा है वो ज़्यादा मिलता है। जैसे चैनल्स जो होते हैं, टीवी पर चैनल जो दिखाए जाते हैं, जिनकी टीआरपी हाई रहती है उनको प्रमोशन का पैसा अधिक मिलता है, एडवर्टाइजमेंट का पैसा अधिक मिलता है। जिनकी टीआरपी कम रहती है उनको एडवर्टाइजमेंट का पैसा कम मिलता है। इसीलिए जो विनिंग, अ, टीम होती है उनको एडवर्टाइजमेंट का ज़्यादा पैसा मिलता है, वहीं हारी वाली टीम को कम मिलता है।
तो इतने जगहों से पैसा कमाने के बावजूद और जीतने के लिए क्या मोटिवेशन है, ये भी आप लोगों ने समझा होगा कि जीतने के लिए मोटिवेशन क्या है, कि उनकी ब्रांड वैल्यू बढ़ जाती है और उनमें ज़्यादा पैसा वो लोग कमा ले जाते हैं, इसीलिए कोई टीम जीतती है। और ये जो सारा पैसा इकट्ठा होकर एक टीम कमाती है ना, उसमें से 20% बीसीसीआई और 80% टीम खुद रखती है। ओवरऑल किसी भी टीम का कभी भी नुकसान नहीं होता है। तो आशा करता हूं कि आप सभी को IPL का ये business model शुरू से लेकर अंत तक बहुत विधिवत समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।